तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का इस चैनल पर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे दोस्तों कि कुछ लोग जो अपना पंजा है वो थोड़ा सा गलत प्रकार से उपयोग करते हैं गाड़ी में, जैसे clutch है, ब्रेक है और acceleration है। इन तीनों में क्या है कि जैसे पंजे का खेल होता है दोस्तों, किस प्रकार से पंजा यूज़ करना चाहिए, तो उसमें क्या है, आप जैसे आप clutch दबाया आपने, तो clutch दबाने से कभी कभी क्या है, जैसे आपने पैर इधर रख लिया ब्रेक लगाने के लिए, तो कुछ लोग पैर इधर रख लेंगे, फिर पैर इधर हटाएँगे, फिर पैर इधर। नहीं दोस्तों, राइट वाला पैर दोस्तों हमेशा इस इस वाली फ्रिक्वेंसी पर आपको रखना चाहिए। इससे आपको क्या है कि जैसे ब्रेक लगाएँगे तो इधर से लगाएँगे, फिर acceleration इधर से, ब्रेक ऐसे, acceleration इधर से। और जो लेफ्ट वाला पैर है, जब आपका clutch से फ्री होता है दोस्तों, जैसे आप हाईवे पे ड्राइव कर रहे हो, clutch से आपका पैर फ्री हो गया, तो जैसे डेड पैडल है होता है कई गाड़ियों में, तो उधर रख लिया जाता है। अन्यथा जैसे कुछ लोग आप चाहें तो हल्का पंजा इस पर रख के भी चला सकते हैं, लेकिन बशर्ते ये दबना नहीं चाहिए। अगर आपका clutch दबेगा तो गाड़ी में इश्यू आ जाएगा, कोई दिक्कत आ सकती है। तो डेड पेडल पे रख लें या हो सकता है फ्री रख लें। लेकिन अगर आप सिटी में ड्राइव कर रहे हैं तो आपको गियर बार बार बदलने पड़ते हैं, गियर बदलेंगे बार बार तो आपको clutch पे पंजा आपको रखना ही पड़ेगा। हल्का दबाव, मतलब दबाव नहीं बनना चाहिए, ऐसे इस प्रकार से रखें। लेकिन राइट वाला जो लेग है आपका, इसका मतलब दोस्तों आपको कभी भी इस तरीके से यूज नहीं करना। और लेफ्ट पैर का दोस्तों कभी ब्रेक पे इस्तेमाल ना करें, लेफ्ट पैर से सिर्फ ही clutch को उपयोग करें, इसका यूज ब्रेक के लिए कभी ना करें, ये बिल्कुल गलत है। तो लेफ्ट वाले पैर का उपयोग हमेशा clutch के लिए करें, राइट वाले पैर का उपयोग ब्रेक और acceleration दोनों चीजों के लिए कर सकते हैं, लेकिन लेफ्ट का पैर का यूज हम ब्रेक पे नहीं करेंगे। तो ये बिगनर्स के लिए है ये वीडियो। बिगनर्स बोलते हैं कभी कभी हम पंजा ये यूज करते हैं, अब ये बहुत कंफ्यूजन हो गया, इससे आप ब्रेक मार लगा रहे हैं, acceleration इससे दे रहे हैं, फिर clutch आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाती है गाड़ी चलाने में, उसमें दिक्कत आती है। इसलिए राइट वाले पैर का हमेशा acceleration और break, clutch सिर्फ लेफ्ट वाले पैर से है। तो दोस्तों आप समझ गए, समझ गए होंगे, उम्मीद है मुझे। ये वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि बहुत कंफ्यूजन हो रहा था कई लोगों को कि हम अपने लेग का सही तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, clutch पे, acceleration पे, ब्रेक पे। तो I hope आपको ये आज का वीडियो पसंद आया हो। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। और फिर से एक बार acceleration अगर आप दबाएं तो हल्के पंजे से यूज़ करें एक्सीलरेटर को, जैसे इस तरीके से। ब्रेक आप लें तो एकदम से तेज ना लें कभी भी, हल्का ही सडन ब्रेक ना लें, हल्का पैर यूज़ करें। clutch दबाएं, लास्ट तक लेके जाएं, बिल्कुल लास्ट में बिल्कुल ले करके clutch दबाएं, उसके बाद ही आप कोई भी गियर लगाएं, ठीक है ना। हैंड ब्रेक हमेशा याद रखें, इसको हटाना है और गाड़ी को फ्री करके मतलब चलाना है। हैंड ब्रेक पे गाड़ी नहीं चलाएंगे आप कभी भी। तो दोस्तों आप समझ चुके होंगे मैंने आपको क्या समझाया है। आपको clutch का, ब्रेक का, acceleration का, तीनों के बारे में बता दिया है। तो आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।